नमस्कार किसान साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Rk Kheti Gyan में। साथियों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं super seeder के बारे में। किसान साथियों, super seeder मशीन का मुख्य कार्य कंबाइन हार्वेस्टर के साथ धान की कटाई के बाद एक ही ऑपरेशन में धान के अवशेषों को मिट्टी में मिलाना तथा गेहूं के बीज की बिजाई करना है। super seeder फसल अवशेष जलाने को रोकने के लिए वर्तमान खेती की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एकल समाधान है। <clears throat> बात करते हैं super seeder की लागत। super seeder मशीन की लागत लगभग दो लाख रुपए है और इसका उपयोग मक्का, दलहन सहित अन्य फसलों की बुआई के लिए किया जा सकता है। इसके अलावा यह बीज की खपत में लगभग दस प्रतिशत की कमी करता है। एक हेक्टेयर क्षेत्र में पारंपरिक बुआई विधि के साथ एक क्विंटल गेहूँ के बीज की आवश्यकता होती है। अब बात करते हैं कि जो है super seeder कैसे काम करता है। super seeder मशीन को चलाने के लिए पचपन एच पी या इससे अधिक एच पी का ट्रैक्टर होना चाहिए। इस मशीन का वजन लगभग 870 से 1000 किलोग्राम होता है। यह मशीन 12 से 18 इंच की खड़े धान के अवशेषों को मिट्टी में मिलाएगी और फिर गेहूँ के बीज को उसके साथ 2 से 3 इंच गहरा बोया जाएगा। super seeder में एक सरल और आसान पैमाइश प्रणाली ही है। इसको बीज के अनुसार बदला जा सकता है। super seeder मशीन अंकुरण का आश्वासन देती है। मीटरिंग डिवाइस को बेहतर प्रदर्शन और स्थायित्व के लिए एल्यूमीनियम और लोहे के मिश्रण के साथ डिजाइन किया गया है। विशेष रूप से डिजाइन किए गए ब्लेड का उपयोग फसल अवशेषों को ठीक से निपटने के लिए किया जाता है। किसानों को अलग से रोटरी टिलर खरीदने की कोई आवश्यकता नहीं होती है यदि आपके पास super seeder मशीन है तो। तो साथियों, ये थी super seeder मशीन के बारे में कुछ जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताएँ। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।